हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Pustak gyan में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं magnetic effect of electric current का, जो कि class 10th का फिजिक्स का एक चैप्टर है। यानी कि electric current पे जो चुंबकीय प्रभाव होता है उसके बारे में इस वीडियो में देखेंगे। दोस्तों, ये इस चैप्टर का फर्स्ट पार्ट है। इसके बाद आप हमारे चैनल पे बने रहिएगा, इसका सेकेंड और थर्ड पार्ट भी बहुत ही जल्दी आएगा। तो चलिए आज के इस वीडियो की तरफ रुख लेते हैं। पिछले चैप्टर में हमने पढ़ा है कि जो electric current होता है वो हीटिंग इफेक्ट भी प्रोड्यूस करता है। यानी कि अगर कोई लाइट अगर जल रहा है तो इसका मतलब ये हुआ कि वहाँ जो है आसपास हीटिंग इफेक्ट भी होता है, यानी कि वो गर्म भी हो जाता है। सपोज दैट अगर एक फ़ैन कोई अगर रोटेट कर रहा है तो फ़ैन को बंद करने के बाद अगर कुछ समय के बाद अगर फ़ैन को हम लोग टच करते हैं तो हमें वो जो फ़ैन है वो गर्म लगेगा। या कोई अगर लाइट जल रहा है तो उसको अगर हम लोग टच करते हैं तो वो गर्म लगता है। यानी कि जो electric current है ये हीटिंग इफेक्ट प्रोड्यूस करता है। इसके साथ साथ इस चैप्टर में हम लोग जानेंगे कि जो electric current है ये हीटिंग इफेक्ट के साथ साथ मैग्नेटिक इफेक्ट भी प्रोड्यूस करता है। अब magnetic effect of electric current का मतलब हम लोग जान लेते हैं कि क्या होता है। इसका मतलब ये होता है कि अगर कोई वायर से electric current फ्लो होता है, इसका मतलब उसके आसपास चुंबकीय प्रभाव भी होता है, यानी कि उसके आसपास एक चुंबक का गुण भी आ जाता है। इसको क्लियर करने के लिए हम फिगर वन में देख सकते हैं कि यहाँ एक बैटरी लिया हुआ है और बैटरी से एक वायर को निकाला गया है उसके पॉजिटिव टर्मिनल से, और उसके बाद उसको एक बड़ा सा लार्ज नेल के ऊपर यानी कि कांटी के उस ऊपर उसको लपेट दिया गया है और उसका जो दूसरा सिरा है उसको निगेटिव, अ, बैटरी का जो टर्मिनल है उसमें जोड़ दिया गया है। अब जैसे ही ये सर्किट पूरा होता है तो ये जो बड़ा सा जो आयरन नेल है ये इलेक्ट्रोमैग्नेट की तरह काम करना शुरू कर देता है। यानी कि जो ये आयरन नेल है ये अपने आसपास अगर कोई छोटा आयरन नेल है तो वो उसको अट्रैक्ट करना शुरू कर देता है, यानी कि उसमें मैग्नेटिज्म इफेक्ट आ जाता है, वो एक चुंबक की तरह काम करना शुरू कर देता है। लेकिन अब देखिए यहाँ पे एक और क्वेश्चन आ जाता है कि जब ये मैग्नेट बन गया तो इसका मतलब कि ये, अ, जितने भी जो आयरन वाले ऑब्जेक्ट हैं उसको ये अट्रैक्ट कर लेगा, लेकिन ऐसा नहीं है। चूँकि ये जो बैटरी है इसका स्ट्रेंथ कम है और इसके साथ साथ ये आयरन नेल है ये भी छोटा सा है, तो ये अपने से छोटे आयरन नेल को ही अपनी तरफ अट्रैक्ट कर पाएँगे। अगर कोई बड़ा सा आयरन नेल को अगर वहाँ रख देते हैं या कोई आयरन के ऑब्जेक्ट को रख देते हैं तो वो उसको अट्रैक्ट नहीं कर पाएगा, चूँकि इसका जो स्ट्रेंथ है वो बहुत ही कम है। अब हम लोग थोड़ा सा जान लेते हैं कि मैग्नेट होता क्या है। तो मैग्नेट एक ऐसा ऑब्जेक्ट होता है जो आयरन, स्टील, निकल और कोबाल्ट को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है, यानी कि आकर्षित करता है। मैग्नेट को हम लोग अलग-अलग शेप और अलग-अलग साइज में पा सकते हैं हमारे यूज के हिसाब से, यानी कि जैसा यूज है उसके हिसाब से हम लोग मैग्नेट को देख सकते हैं।
जो सबसे कॉमन मैग्नेट है वो बार मैग्नेट होता है। ये एक लंबा सा और रेक्टेंगुलर फॉर्म में पाया जाता है। जनरली जो मैग्नेट्स होते हैं इसमें दो पोल्स होते हैं, एक नॉर्थ पोल होता है और एक साउथ पोल होता है। अगर किसी मैग्नेट को हम लोग फ्रीली सस्पेंडेड करा दें, यानी कि लटका दें एक धागे से बांध के, तो उसका जो मैग्नेट का पोल है वैसा पोल जो नॉर्थ की तरफ इंडिकेट करेगा वो नॉर्थ पोल होगा और जो साउथ की तरफ इंडिकेट करेगा वो साउथ पोल हो जाएगा। यानी कि जो नॉर्थ की तरफ इंडिकेट कर रहा है वो उस मैग्नेट का नॉर्थ पोल हो गया और जो साउथ की तरफ इंडिकेट कर रहा है मैग्नेट का साउथ पोल हो गया। इसके साथ साथ एक और टर्म से अब हम लोग वाफी खोल लेते हैं कि जो अगर दो मैग्नेट है हमारे पास, अगर फर्स्ट मैग्नेट के नॉर्थ पोल को सेकेंड मैग्नेट के नॉर्थ पोल के पास अगर हम लोग रखते हैं तो वो एक दूसरे को रिपेल करेगा, यानी कि एक दूसरे से अलग भागेगा। इसके साथ साथ अगर फर्स्ट मैग्नेट के साउथ पोल को सेकेंड मैग्नेट के साउथ पोल के पास भी रखते हैं तो वो भी रिपेल करेगा, यानी कि दोनों मैग्नेट एक दूसरे से अलग होने की कोशिश करेंगे। लेकिन अगर वही फर्स्ट मैग्नेट के साउथ पोल को और सेकेंड मैग्नेट के नॉर्थ पोल को अगर हम लोग आमने सामने रखें तो वो एक दूसरे को अट्रैक्ट कर लेता है, यानी कि जो मैग्नेट्स हैं वो नॉर्थ और साउथ, अगर दो मैग्नेट है तो नॉर्थ पोल साउथ पोल को अट्रैक्ट करेगा और साउथ पोल जो है ये नॉर्थ पोल को अट्रैक्ट करेगा। अगर सिमिलर पोल्स एक साथ में हैं तो ये एक दूसरे से क्या करेंगे, भागेंगे, यानी कि रिपेल करेंगे। अब देखते हैं जो मैग्नेट्स होते हैं इसका यूज अलग-अलग पर्पज़ के लिए अलग-अलग जगहों पे किया जाता है। जैसे रेडियो में इसका यूज होता है, टेलीविज़न में होता है, रेफ्रिजरेटर के दरवाजे में होता है, वीडियो कैसेट्स में होता है। इसके साथ साथ जनरेटर और इलेक्ट्रिक मोटर में भी मैग्नेट का यूज किया जाता है। अब अगला टॉपिक है मैग्नेटिक फील्ड। मैग्नेटिक फील्ड को देख लेते हैं क्या होता है। तो मैग्नेटिक फील्ड एक वैसा लाइन होता है, अगर आ, कोई तार है या कोई भी कोई ऑब्जेक्ट है उससे इलेक्ट्रिक करंट फ्लो कर रहा है तो उसके आसपास जितने एरिया तक जो मैग्नेट का प्रभाव रहता है उसे हम लोग मैग्नेटिक फील्ड कहते हैं। यानी कि जहाँ तक चुंबकीय क्षेत्र का प्रभाव है वहाँ तक उसे हम लोग मैग्नेटिक फील्ड कहते हैं। और ये जो मैग्नेटिक फील्ड होता है इसका जो डायरेक्शन होता है ये नॉर्थ से साउथ की तरफ होता है। जो मैग्नेटिक फील्ड होता है इसमें मैग्नीट्यूड्स के साथ साथ डायरेक्शन भी होता है। अब अगला टॉपिक आता है मैग्नेटिक फील्ड लाइन। अब जान लेते हैं कि मैग्नेटिक फील्ड लाइन होता क्या है। मैग्नेटिक फील्ड लाइन को हम लोग डिस्क्राइब कर सकते हैं ड्राइंग करके, मैग्नेटिक फील्ड लाइन को ड्राइंग करके। इसमें हम लोग जान लेते हैं कि जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन है वो नॉर्थ पोल से होते हुए साउथ पोल की तरफ जाता है, या इसे हम लोग कह सकते हैं कि शुरू जो होता है ये नॉर्थ पोल से होता है और साउथ पोल की तरफ ये ख़त्म हो जाता है। इसकी इसी के कारण जो मैग्नेटिक जो फील्ड है और मैग्नेटिक जो लाइन है ये क्लोज कर्व होते हैं, यानी कि नॉर्थ से निकलकर साउथ की तरफ जाते रहते हैं, लेकिन बीच में जो होता है ये पैर मतलब सीधा हो जाता है, बीच में सीधा होता है। इसको आगे हम लोग देखेंगे अगले टॉपिक में। जब कोई अगर छोटे से कंपास को अगर मैग्नेटिक फील्ड लाइन में अगर हम लोग रख देते हैं तो वो जो कंपास है वो डिफ्लेक्ट होना शुरू हो जाता है। अब आगे देखते हैं हम लोग कि किस तरह से हम लोग खुद से मैग्नेटिक फील्ड लाइन को बना सकते हैं। तो सबसे पहला तरीका है कि बार मैग्नेट के आसपास आयरन फिलिंग को छिड़क के हम लोग किस तरह से जो मैग्नेटिक फील्ड पैटर्न है या मैग्नेटिक फील्ड लाइन है उसे हम लोग ड्रॉ कर सकते हैं। तो सबसे पहले इसके लिए एक हमें कार्ड लेना होगा और उसके साथ साथ एक मैग्नेट चाहिए, एक बार मैग्नेट चाहिए और कुछ आयरन फिलिंग चाहिए। हमें क्या करना होगा, सबसे पहले जो बार मैग्नेट है उसे उस कार्ड पे रख देंगे। कार्ड पे रखने के बाद अगर आयरन फिलिंग को हम लोग उसके ऊपर छिड़कते हैं तो हमें ये देखने को मिलेगा कि जो ये आयरन फिलिंग है ये उस बार मैग्नेट के संपर्क में आने के बाद एक मैग्नेट की तरह, छोटे मैग्नेट की तरह बिहेव करना शुरू कर देगा और ये आपस में जुड़ते हुए, जैसे कि फिगर फाइव में दिखाया गया है, एक पैटर्न को फॉर्म कर देगा। और इस पैटर्न को हम लोग कह सकते हैं कि ये जो है ये मैग्नेटिक फील्ड लाइन है। तो पहला तरीका ये हुआ। दूसरा तरीका ये हुआ, एक कंपास के द्वारा भी हम लोग मैग्नेटिक फील्ड लाइन को हम लोग प्रोड्यूस कर सकते हैं। जो कंपास होता है हम लोग जानते हैं कि एक ऐसा डिवाइस होता है जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन को एक पॉइंट की तरफ इंडिकेट करता है, यानी कि जो कंपास है ये भी एक मैग्नेट की तरह ही काम करता है। जो कंपास होता है ये नॉर्थ साउथ डायरेक्शन की तरफ इंडिकेट करता है। सबसे इसका ऊपर वाला जो टिप होता है ये नॉर्थ की तरफ इंडिकेट करता है और उसके जो नीचे वाले, जस्ट उसके नीचे जो होता है वो साउथ की तरफ इंडिकेट करता है। इसमें एक मैग्नेटिक नीडल लगा हुआ होता है जो सस्पेंडेड यानी कि घूमते रहता है और नॉर्थ की तरफ वो इंडिकेट करता है। जैसे ही हम लोग कंपास को किसी मैग्नेटिक फील्ड लाइन के पास लेकर आते हैं तो वो डिफ्लेक्ट होना शुरू हो जाता है। अब इसलिए डिफ्लेक्ट होता है क्योंकि जो कंपास है ये भी एक मैग्नेट ही है और जब मैग्नेट के संपर्क में आता है तो वो क्या होना शुरू हो जाएगा, डिफ्लेक्ट होना शुरू हो जाएगा। और इसी डिफ्लेक्शन के कारण हम लोग उसके मैग्नेटिक फील्ड पैटर्न को हम लोग ड्रॉ कर सकते हैं या जान सकते हैं। अब देखते हैं कि किस तरह से हम लोग एक कंपास के द्वारा मैग्नेटिक फील्ड पैटर्न को हम लोग ड्रॉ करेंगे। इस फिगर के द्वारा हम लोग इसको समझते हैं। यहाँ पे फिगर सेवन में हम लोग एक देख रहे हैं कि एक बार मैग्नेट एम को रखा गया है, जहाँ एन जो है इसका इंडिकेट कर रहा है नॉर्थ पोल को और जो एस है ये साउथ पोल को इंडिकेट कर रहा है। अब हम लोग क्या करेंगे, एक कंपास को एन यानी कि नॉर्थ पोल के पास लेकर आएंगे इस मैग्नेट का। जैसे ही इस पोजीशन पे हम लोग कंपास को लेकर आएंगे तो चूंकि ये नॉर्थ पोल है तो ये नॉर्थ पोल को अपने पास नहीं रखेगा, यानी कि जो इसका साउथ पोल है उसको अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा, तो इसका जो नॉर्थ होगा ये ऊपर की तरफ इंडिकेट करना शुरू करेगा। तो जहाँ पे ये ऊपर इंडिकेट करेगा वहाँ एक पॉइंट डाल देंगे और जहाँ इसका साउथ है वहाँ पे एक पॉइंट हम लोग डाल देंगे।
यानी कि सबसे पहला पॉइंट हम फिगर में देख सकते हैं कि ए जो है वहाँ पे एक पॉइंट डाल देंगे और सब उसके ऊपर बी जो है वहाँ पे एक पॉइंट डाल देंगे। अब कंपास को वहाँ से उठाकर हम लोग दूसरे पॉइंट पर डालेंगे, यानी कि, अ, एक्स के बाद वाई के पास डालेंगे। सेम टू सेम यहाँ भी वही काम करेगा, चूँकि जो एक्स है यहाँ पे पॉइंट जो बी है वहाँ पे नॉर्थ पोल है उस कंपास का, तो जहाँ पे पॉइंट वाई है वहाँ नीचे उस कंपास का साउथ पोल हो जाएगा, क्योंकि नॉर्थ और साउथ एक दूसरे को अट्रैक्ट करेगा, ठीक है। अगर नॉर्थ नॉर्थ रहेगा तो वो रिपेल करेगा। इसी तरह से आगे बढ़ाते हुए हम लोग कंपास के थ्रू इसके मैग्नेटिक फील्ड पैटर्न को हम लोग ड्रॉ कर सकते हैं। उसके नीचे भी similarly A dash B dash C dash करते हुए हम लोग एक मैग्नेटिक फील्ड लाइन को प्रोड्यूस करके और जैसे ही इसको हम लोग मिलाएंगे तो हमें एक मैग्नेटिक फील्ड लाइन मिल जाएगा। जो मैग्नेटिक फील्ड पैटर्न है ये फिगर 8 में बताया गया है कि यहाँ पे जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन है ये किस तरह नॉर्थ पोल से होते हुए साउथ पोल की तरफ जाता है। दूसरे भाषा में अगर हम लोग कहें तो प्रत्येक जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन होता है ये नॉर्थ पोल से होते हुए साउथ पोल की तरफ जाता है। और सबसे मेन चीज़ ये है कि जो मैग्नेट का जो स्ट्रेंथ होता है, मैग्नेटिक फील्ड का जो स्ट्रेंथ होता है, इसको हम लोग डिग्री में नापते हैं और ये स्ट्रॉन्गेस्ट वहाँ होता है जहाँ पे इस मैग्नेट का जो फील्ड लाइन होता है जहाँ जितना नज़दीक होता है उसका स्ट्रेंथ उतना ही अधिक होता है। यानी कि इसका सबसे ज़्यादा जो स्ट्रेंथ होता है नॉर्थ पोल और साउथ पोल में होता है। यानी कि नॉर्थ पोल और साउथ पोल में जो चुंबक का शक्ति होता है वो बहुत ही अधिक होता है। अब आगे देखते हैं हम लोग अगला टॉपिक प्रॉपर्टीज। प्रॉपर्टीज और characteristics of the magnetic field line, यानी कि जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन है उसके प्रॉपर्टीज और उसके कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में हम लोग जानते हैं। The magnetic field lines originate from the north pole of a magnet and ends at its south pole. जैसे कि हमने अभी तुरंत आपको बताया कि जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन होता है ये नॉर्थ पोल से निकलता है और साउथ पोल की तरफ चला जाता है। इसके साथ साथ जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन है वो शुरुआत में एक दूसरे से क्लोजर होते हैं, लेकिन ये धीरे-धीरे एक दूसरे से आगे की तरफ भागते चले जाते हैं। जैसे कि एक बार हम लोग फिर से इस फिगर को देख लेते हैं। फिगर 8 में यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कि नॉर्थ पोल से निकलकर साउथ पोल की जा रहा, साउथ पोल की तरफ इसके जो मैग्नेटिक फील्ड पैटर्न है ये जा रहे हैं। शुरुआत में ये नज़दीक है, लेकिन ये धीरे-धीरे एक दूसरे से दूर भागते जा रहे हैं, यानी कि अलग होते जा रहे हैं। अब तीसरा प्रॉपर्टी ये आता है कि जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन है ये एक दूसरे को कभी भी इंटरसेक्ट नहीं करता है, यानी कि एक दूसरे को कभी भी नहीं छूता है। अब अगला टॉपिक देखते हैं हम लोग मैग्नेटिक फील्ड ऑफ अर्थ, यानी कि अर्थ का जो मैग्नेटिक फील्ड है इसके बारे में जानते हैं। दोस्तों हम लोग जानते हैं कि अगर कोई मैग्नेट है उसको अगर फ्रीली अगर सस्पेंडेड हम लोग करते हैं तो वो नॉर्थ साउथ डायरेक्शन की तरफ वो इंडिकेट करना शुरू कर देता है। भले ही उसके पास कोई अगर मैग्नेट आसपास हम लोग रखें या ना रखें उससे कोई मतलब नहीं है, अगर फ्रीली ऐसा ही सस्पेंड कर दिए तो ये नॉर्थ और साउथ की तरफ इंडिकेट करता है। इसका मतलब ये हुआ कि जो अर्थ है ये भी एक मैग्नेट की तरफ काम कर रहा है, जो आ, हमने जो मैग्नेट लटकाया है उसको अपनी तरफ क्या कर रहा है, आकर्षित कर रहा है। यानी कि जो हमारा जो अर्थ है ये भी एक बड़ा सा इलेक्ट्रोमैग्नेट है जो मैग्नेट की तरह काम कर रहा है, और हमने जो मैग्नेट को लटकाया है एक छोटा सा, उसको वो अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है। अब मान लेते हैं कि जैसे कि हमने जाना है कि कोई दो मैग्नेट है तो एक मैग्नेट का नॉर्थ पोल किसी दूसरे मैग्नेट के साउथ पोल को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है। अब यहाँ पे हम लोग आते हैं कि मान लेते हैं कि कोई मैग्नेट को अगर हमने फ्रीली लटका दिया है तो वो नॉर्थ की तरफ उसका एक पोल इंडिकेट कर रहा है, यानी कि जो एक्चुअल में मैग्नेट का नॉर्थ पोल है वो ग्लोब का साउथ पोल है। इसलिए ग्लोब का साउथ पोल है क्योंकि जो ग्लोब का साउथ पोल है वो अट्रैक्ट करेगा नॉर्थ को, और ग्लोब का जो नॉर्थ पोल होगा या हमारे अर्थ का जो नॉर्थ पोल होगा वो मैग्नेट के साउथ पोल को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा। कहने का तात्पर्य ये है कि जो हम लोग ओरिजिनल में हम लोग देखते हैं मैग्नेट के द्वारा अगर लटका के देखते हैं जो नॉर्थ की तरफ इंडिकेट करता है वो ज्योग्राफिकल साउथ होता है, यानी कि जिसको हम लोग नॉर्थ कहते हैं वो ज्योग्राफिकल अर्थ के हिसाब से साउथ होता है, और जिसको हम लोग साउथ कहते हैं वो ज्योग्राफिकल अर्थ के हिसाब से नॉर्थ होता है। और ये जो अर्थ है ये भी एक बड़ा सा मैग्नेट की तरह ही काम करता है। अब आगे देखते हैं हम लोग मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट और इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म, यानी कि करंट का जो मैग्नेटिक इफेक्ट है इसके बारे में जानते हैं। जो मैग्नेटिक इफेक्ट है करंट का, इसको डिस्कवर्ड किया गया था ओर्स्टेड के द्वारा 1820 में। उन्होंने ये पाया था कि अगर कोई तार है उसमें से अगर करंट फ्लो कर रहा है तो उस तार के बगल में अगर किसी कंपास को हम लोग रखते हैं, कंपास नीडल को, तो उसको डिफ्लेक्ट कर देता है। यानी कि जो कंपास नीडल है ये एक छोटा सा मैग्नेट है जो तभी डिफ्लेक्ट होगा जब उसके आसपास कोई मैग्नेटिक फील्ड लाइन प्रोड्यूस होता है। अब चूंकि वो जो तार है उसमें से करंट फ्लो हो रहा है इसलिए वो अपने आसपास मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करता है, जिसके कारण वो जो छोटा सा कंपास नीडल है वो डिफ्लेक्ट कर देता है। कहने का मतलब ये है कि उसके आसपास मैकेनिकल फोर्स जो है वो काम कर रहे हैं। अब हम लोग जानते हैं कि आ, कोई भी मैग्नेटिक इफेक्ट जो होता है करंट पे ये कैसे पड़ता है, यानी कि एक एक्सपेरिमेंट के द्वारा हम लोग जानेंगे कि किस तरह से कोई भी जो वायर है उसमें अगर करंट फ्लो करता है तो वो अपने आसपास मैग्नेटिज इफेक्ट को दिखाता है। इसके लिए फिगर टेन में हम लोग देख सकते हैं, इसमें एक बताया गया है, एक वायर को बताया गया है और उसमें से अगर जैसे ही हम लोग बिजली को अगर प्रवाहित करते हैं या उसमें से करंट को अगर हम लोग फ्लो करवाते हैं तो हम लोग देख रहे हैं कि फिगर बी में बताया गया है कि जो कंपास रखा हुआ है वो डिफ्लेक्ट कर रहा है, यानी कि कंपास जो है ये अपना डायरेक्शन बदल रहा है। अगर इस केस में अगर जैसे ही हम लोग करंट को अगर बदल देते हैं, यानी कि सपोज दैट पहला केस में अगर जो करंट है ये पॉइंट बी पॉइंट बी से लेकर आगे की तरफ, सॉरी पॉइंट ए से लेकर पॉइंट बी की तरफ आ रहा है, तो इस केस में हम लोग देख सकते हैं ये जो कंपास है ये इसका जो नॉर्थ पोल है ये दूसरे साइड में घुमा हुआ है। अगर इसी करंट को अगर हम लोग बदल देते हैं, यानी कि अगर सपोज दैट अब करंट को हम लोग मान लेते हैं कि उल्टा कर देते हैं, तो ये ए से लेकर बी की तरफ जा रहा है, तो ये कंपास का जो डायरेक्शन होगा ये भी बदल जाएगा। कहने का तात्पर्य ये हुआ कि ये तभी हो सकता है जब आसपास में कोई मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो और उसके कारण ये जो कंपास नीडल है वो डिफ्लेक्ट हो रहा है। अब आगे देखते हैं magnetic field pattern produce by current carrying conductor having different shape, यानी कि अलग-अलग शेप के द्वारा कौन-कौन से मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होता है। तो सबसे पहले एग्जांपल में हम लोग लेंगे एक स्ट्रेट कंडक्टर को लेंगे और देखेंगे कि वहाँ पे कैसा मैग्नेटिक फील्ड पैटर्न प्रोड्यूस हो रहा है। दूसरे में एक सर्कुलर रूप को लेंगे, यानी कि एक कोई गोलाकार तार को लेंगे और उसके द्वारा देखेंगे कि उसके आसपास कैसा मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो रहा है। नेक्स्ट तीसरे में हम लोग लेंगे एक सोलेनॉइड, यानी कि एक लंबा सा तार का जो कॉयल है उसको लेंगे और उसके हिसाब से हम लोग देखेंगे कि मैग्नेटिक फील्ड पैटर्न कैसा प्रोड्यूस हो रहा है। तो सबसे पहले देखते हैं magnetic field pattern due to straight current carrying conductor. अगर कोई सीधा एक वायर है, अगर सीधा वायर हमने रखा हुआ है, जैसे कि हम लोग इस फिगर में देख सकते हैं, फिगर 11 में ए बी एक वायर है, यहाँ पे अगर कोई वायर रखते हैं और उसमें से हम लोग बिजली को प्रवाहित करते हैं तो उसके आसपास कैसा मैग्नेटिक फील्ड लाइन प्रोड्यूस होता है। तो इस केस में हम लोग देख सकते हैं कि अगर कोई तार है जिसको हम लोग इस फिगर में बताया गया है पॉइंट ए बी से उसको डिनोट किया गया है, अगर इसमें से बिजली अगर प्रवाहित होता है तो उसका जो मैग्नेटिक फील्ड पैटर्न होगा ये गोलाकार होगा और उसका जो सेंटर होगा ये वायर के बीच में होगा। अब इसका जो मैग्नेटिक फील्ड होगा प्रोड्यूस ये गोलाकार होगा, जैसे कि हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं, यानी कि अगर जो करंट है पॉइंट ए से पॉइंट बी की तरफ जा रहा है, यानी कि नीचे से ऊपर की तरफ जा रहा है, तो ये जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन होगा ये एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में होगा। ये किस तरह से होगा? एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में होगा। हम लोग देख सकते हैं यहाँ पे एक, आ, कंपास को रखकर हम लोग मिला सकते हैं, इसके डायरेक्शन को देख सकते हैं, या इस कार्डबोर्ड के ऊपर हम लोग आयरन फिलिंग को छिड़क करके इस चीज़ को हम लोग पता कर सकते हैं कि यहाँ पे कैसा मैग्नेटिक फील्ड लाइन प्रोड्यूस हो रहा है। और एक चीज़ ध्यान रखने वाली चीज़ ये है कि जब भी अगर कोई स्ट्रेट लाइन है और जो इसका करंट का जो फ्लो है ये नीचे से ऊपर की तरफ हो रहा है, तब ये जो मैग्नेटिक फील्ड पैटर्न होगा इसका एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन होगा। अगर यही उल्टा अगर हो जाता है, यानी कि अगर करंट ऊपर से नीचे की तरफ फ्लो कर रहा है, तो जो इसका जो स-, अ, कंसेंट्रिक सर्कल में जो इसका मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हुआ है, इसका जो डायरेक्शन हो जाएगा ये भी उल्टा हो जाएगा, यानी कि अब ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन में हो जाएगा।
अब आगे देखते हैं कि जो मैग्नीट्यूड होता है मैग्नेटिक फील्ड का, जो एक स्ट्रेट करंट कैरिंग वायर के द्वारा प्रोड्यूस होता है, ये दो पॉइंट पे निर्भर करता है। सबसे पहला है वो जो होता है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है करंट के जो उस वायर से पास हो रहा है, और जो दूसरा होता है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है डिस्टेंस से उस वायर के, यानी कि इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है डिस्टेंस से और डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है करंट कैरिंग वायर से। कहने का तात्पर्य ये हुआ कि जितना अधिक करंट होगा तार में, जितना अधिक तार में करंट होगा उतना ही मजबूत मैग्नेटिक फील्ड होगा, और जितना दूर, जितना दूर इसका मैग्नेटिक जो, अ, फील्ड पैटर्न बन रहा है, जितना दूर हम लोग जाएंगे उसका स्ट्रेंथ जो होगा उतना ही कम होते जाएगा। यानी कि जिस पॉइंट पे, जैसे इस फिगर 11 में दिया हुआ है, सबसे बीच में जो छोटा सा सर्किल बना हुआ है उस पॉइंट पे जो स्ट्रेंथ होगा वो बहुत ही मजबूत होगा, और जैसे जैसे हम लोग आगे की तरफ जाना शुरू करेंगे इसका जो स्ट्रेंथ होगा, मैग्नेटिक स्ट्रेंथ होगा, ये कम होना शुरू हो जाएगा। अब अगला पॉइंट हम लोग देखते हैं, direction of magnetic field produce by straight current carrying conductor. यानी कि अगर कोई, जैसे अभी हमने अभी तुरंत देखा कि अगर कोई स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर है उसमें डायरेक्शन क्या होता है, इसमें Maxwell right hand thumb rule के द्वारा हम लोग इसको जान सकते हैं। फिगर के द्वारा हम लोग इसको देखते हैं। फिगर 12 में इसमें Maxwell right hand thumb rule के द्वारा बताया गया है कि जो उंगली, हम लोग का जो अंगूठा, जो थंब ऊपर की तरफ है, ये हमें बताता है डायरेक्शन ऑफ करंट, यानी कि डायरेक्शन ऑफ करंट नीचे से ऊपर की तरफ है। और जो हमारा फिंगर्स है, जो हमारे बाकी जो चार उंगली हैं, फिंगर्स है, ये हमें डायरेक्शन बताते हैं मैग्नेटिक फील्ड लाइन के। यानी कि जैस-, अ, जैसे ही हम लोग अपने मुट्ठी को बंद करते हैं, फिगर 12 में जिस तरह से दिखाया गया है, मुट्ठी को अगर हम लोग बंद करते हैं तो अंगूठा जो ऊपर की तरफ दिखा रहा है, यानी कि ये, अ, जो अंगूठा है ये डायरेक्शन ऑफ करंट बता रहा है कि करंट नीचे से ऊपर की तरफ जा रहा है, और बाकी जो चार उंगली है ये हमें बता रहा है डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड, यानी कि मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन बता रहा है जो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन है। अब अगर इसी चीज़ को अगर हम लोग घुमा देते हैं, नीचे कर देते हैं, इसी अंगूठे को अगर हम लोग नीचे कर देते हैं तो अब जो डायरेक्शन हुआ ये नीचे की तरफ हुआ, ऊपर से नीचे की तरफ हुआ, और मैग्नेटिक फील्ड का जो डायरेक्शन हो जाता है अब ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चला जाता है। जो Maxwell right hand thumb rule है इसे हम लोग मैक्सवेल कर्क स्क्रू रूल के नाम से भी जानते हैं। Magnetic field pattern due to a circular loop, यानी कि एक सर्कुलर वायर के द्वारा जो मैग्नेटिक फील्ड पैटर्न प्रोड्यूस होता है या बनता है उसके बारे में हम लोग देखते हैं। अब देखिए, हमने अभी तुरंत देखा कि अगर कोई स्ट्रेट वायर से अगर करंट पास होता है तो उसके आसपास मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होता है, लेकिन अगर वही उस तार को अगर हम लोग घुमा दें, यानी कि गोलाकार सर्कुलर लूप में हम लोग बना दें जिस तरह फिगर 14 में दिखाई दे रहा है, तो इसका जो मैग्नेटिक फील्ड पैटर्न होगा ये जो स्ट्रेट वायर है उसके मुकाबले अधिक होगा, इसका जो मैग्नेटिक इफेक्ट होगा वो बढ़ जाता है।
इस फिगर में हम लोग देख सकते हैं कि एक कार्डबोर्ड रखा हुआ है और उसके ऊपर एक तार को सर्कुलर लूप में उसका फॉर्मेशन किया गया है। तो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कि इसका जो मैग्नेटिक फील्ड पैटर्न है किस तरह से बन रहा है। बीच में जहाँ पे एम पॉइंट को इंडिकेट किया गया है वहाँ पे जाकर दोनों तरफ का, चूँकि दोनों वायर हैं तो दोनों तरफ में जो बीच में हो जाता है ये स्ट्रेट हो जाता है, जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन हो जाता है ये स्ट्रेट हो जाता है। अगर हम लोग राइट हैंड थंब रूल को अगर यहाँ पे लगाएं, जो मैक्सवेल का राइट हैंड थंब रूल है उसे हम लोग लगाएं, तो हम लोग यहाँ पे देखेंगे कि जो प्रत्येक जो current carrying magnetic field line है वो जो है अपने डायरेक्शन में क्या हो रहा है, मूव कर रहा है दोनों तरफ से। चूंकि दोनों तरफ अलग-अलग है तो दोनों तरफ से ये मूव कर रहा है और जैसे ही ये बीच में जाता है, सेंटर में जाता है, तो इसका जो सर्कुलर लू-, लूप जो है बीच वाला, ये बाकी मैग्नेटिक फील्ड के कारण ये बीच में जो हो जाता है ये स्ट्रेट हो जाता है, ये सीधा हो जाता है। और जो मैग्नीट्यूड होता है मैग्नेटिक फील्ड का, इसको ये जो होता है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है current passing through the circular loop, यानी कि जो सर्कुलर लूप से जो करंट पास हो रहा है उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है radius of the circular loop, जो सर्कुलर लूप के रेडियस होता है उससे इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। इसके साथ साथ अब इसमें, अ, इस फिगर में बताया गया है कि हम लोग सिर्फ एक तार को लेकर इसका मैग्नेटिक फील्ड लाइन हम लोग ज्ञात कर रहे हैं या निकाल रहे हैं, लेकिन अगर इसमें नंबर ऑफ टर्न्स अगर हम लोग बढ़ा देते हैं, यानी कि तारों की संख्या अगर इसमें अधिक हो जाता है, तो मैग्नेटिक फील्ड पैटर्न भी इसका क्या हो जाता है, और भी मजबूत हो जाता है। इस फिगर में हम लोग फिगर 14 में देख सकते हैं कि जहां पॉइंट एम है वहां सबसे अधिक मैग्नेटिक फील्ड होगा, यानी कि यहाँ का जो प्रभाव होगा ये सबसे अधिक होगा। तो यहाँ तो एक ही तार था, अगर इस तार को अगर हम लोग बढ़ा देते हैं तो मैग्नेटिक फील्ड का जो पैटर्न है, जो, अ, उसका जो स्ट्रेंथ है, जो उसका गुण है, ये और भी बढ़ जाता है। अब आगे देखते हैं क्लॉक फेस रूल को कि क्लॉक फेस रूल होता क्या है। जैसा कि हमने देखा कि अगर कोई सर्कुलर वायर है या सर्कुलर लूप है, ये एक छोटा सा thin magnet, thin disc magnet की तरह बिहेव करता है, काम करता है, जिसका एक फेस है ये नॉर्थ पोल को इंडिकेट करता है और जो दूसरा फेस है ये साउथ पोल को इंडिकेट करता है। अब क्लॉक फेस रूल के हिसाब से अब हम लोग आगे देखते हैं। जो क्लॉक फेस रूल है ये दो पॉइंट पे काम करता है। पहला पॉइंट हम लोग फिगर 15 के ए में देखते हैं, यानी कि अगर जो डायरेक्शन है ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन है, इसका मतलब अगर जो करंट का जो फ्लो है ये क्लॉकवाइज है, जैसे कि ए में बताया गया है, तो इसमें जो फेस होगा सर्कुलर वायर का ये साउथ मैग्नेटिक पोल की तरह काम करेगा। और फिगर बी में हम लोग देख सकते हैं कि अगर जो डायरेक्शन है करंट का ये एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में है, तो जो फेस होगा इस सर्कुलर वायर वायर का ये नॉर्थ मैग्नेटिक पोल की तरह काम करेगा। तो ये हुआ क्लॉक फेस रूल में। अब अगला पॉइंट है magnetic field due to solenoid, इसको देखते हैं। जैसे कि हम लोग जानते हैं कि सोलेनॉइड जो होता है एक लंबा सा कॉयल होता है जिसमें बहुत सारे इंसुलेटेड कॉपर वायर उसके ऊपर लिपटे हुए रहते हैं। फिगर 16 में हम लोग देख सकते हैं। और ये जो कॉपर वायर है इसको हम लोग बैटरी के द्वारा या कोई भी इसमें से करंट को पास करने के लिए यहाँ पॉइंट बी में एक बैटरी को हम लोग डाल देते हैं जिससे कि करंट पास हो सके। अब यहाँ पे जैसे ही हम लोग करंट को इसमें से पास कराते हैं तो जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होता है सोलेनॉइड के द्वारा ये सिमिलर होता है बार मैग्नेट के द्वारा। जिस तरह से हम लोग जानते हैं कि बार मैग्नेट में सर्कुलर होता है तो इसमें भी सर्कुलर ही फ्लो करता है और ये भी नॉर्थ से लेकर साउथ की तरफ जाता है। इसमें हम लोग देखें तो हम लोग देखते हैं कि जो सोलेनॉइड के जो बीच में होता है जो मैग्नेटिक फील्ड हो जाता है ये पैरेलल हो जाता है, ये यूनिफॉर्म हो जाता है, इसलिए उसको पैरेलल एक स्ट्रेट लाइन से बीच में ड्रॉ किया गया है। और इसका जो एक एंड होता है सोलेनॉइड का ये नॉर्थ पोल की तरह काम करता है और जो दूसरा होता है ये साउथ पोल की तरह काम करता है। इसको देखने के लिए कि नॉर्थ पोल कौन है साउथ पोल कौन है, हम लोग एक कोई बार मैग्नेट को अगर उसके पास लेकर आते हैं और बार मैग्नेट के नॉर्थ पोल को सोलेनॉइड के दोनों तरफ हम लोग अगर उसको ले जाते हैं तो जहां वो अट्रैक्ट करेगा वो हुआ उसके साउथ पोल, और जहां बार मैग्नेट के जो नॉर्थ पोल है वो रिपेल कर रहा है तो इसका मतलब वो हुआ उसके नॉर्थ पोल, यानी कि नॉर्थ और नॉर्थ रिपेल करेगा और नॉर्थ और साउथ अट्रैक्ट करेगा। तो जहां अट्रैक्ट कर रहा है वो समझ जाएंगे हम लोग कि वो सोलेनॉइड का साउथ पोल है, और जहां रिपेल कर रहा है वो समझ जाएंगे कि उसका नॉर्थ पोल है। अब देखिए यहाँ भी जो स्ट्रेंथ होता है मैग्नेटिक फील्ड का सोलेनॉइड में, ये किस चीज़ पे डिपेंड करता है, यानी कि जो स्ट्रेंथ होता है मैग्नेटिक फील्ड का ये सबसे पहले डिपेंड करता है नंबर ऑफ टर्न, यानी कि कितने टर्न है सोलेनॉइड का, number of turn in the solenoids, यानी कि जितना अधिक टर्न होगा उतना ही उसका मैग्नेटिज्म जो प्रभाव होगा वो ज़्यादा होगा। दूसरा पॉइंट ये आता है कि स्ट्रेंथ ऑफ करंट, यानी कि अगर करंट का जो स्ट्रेंथ है ये कम है तो मैग्नेटिक प्रभाव भी जो होगा ये कम हो जाएगा, अगर करंट का स्ट्रेंथ अधिक है तो मैग्नेटिक प्रभाव जो होगा ये भी बढ़ जाएगा। अब दूसरा ये आता है कि, आ, कौन सा कोर मटेरियल का यूज किया गया है सोलेनॉइड बनाने में, ठीक है। बेसिकली सॉफ्ट आयरन रॉड का यूज किया जाता है। अगर सॉफ्ट आयरन रॉड है तो अच्छा मैग्नेटिज्म इसका इफेक्ट देखने को मिलेगा या मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगा। अगर वही कोई दूसरा अगर आयरन का हार्ड आयरन का यूज किया गया है तो इसका जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन है ये उतना बेहतर नहीं होगा, उसका स्ट्रेंथ होगा उतना बेहतर नहीं होगा। अब अगला पॉइंट आता है इलेक्ट्रोमैग्नेट। इलेक्ट्रोमैग्नेट क्या होता है? तो इलेक्ट्रोमैग्नेट एक ऐसा मैग्नेट होता है जिसमें किसी सॉफ्ट आयरन कोर पर एक इंसुलेटेड कॉपर वायर को अगर हम लोग रैप कर देते हैं किसी आयरन के ऊपर तो वो बिहेव करने लगता है मैग्नेट की तरह। कहने का मतलब ये हुआ कि इलेक्ट्रोमैग्नेट एक ऐसा, अ, मैग्नेट है जिसमें से अगर बिजली प्रवाहित होता है तो वो मैग्नेट की तरह काम करना शुरू कर देता है। 17 में एक इलेक्ट्रोमैग्नेट का फिगर दिया गया हम लोग देख सकते हैं। और जैसे ही हम लोग बिजली इसमें से प्रवाहित करते हैं ये अपने आसपास के छोटे आयरन्स को ये अपनी तरफ अट्रैक्ट करना शुरू कर देता है। अब ध्यान रखने वाला बात यह है कि जब भी इलेक्ट्रोमैग्नेट हम लोग बनाते हैं तो उसमें इलेक्ट्रोमैग्नेट में सॉफ्ट आयरन का यूज किया जाता है, ताकि जो सॉफ्ट आयरन है जैसे ही हम लोग बिजली को ऑन करते हैं वो मैग्नेट बन जाता है, और जैसे ही बिजली को ऑफ करते हैं वो तुरंत ही अपना जो मैग्नेटिज्म गुण है उसको खो भी देता है। इसलिए सॉफ्ट आयरन का यूज किया जाता है। अगर सॉफ्ट आयरन की जगह अगर हम लोग स्टील को अगर यूज करते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेट बनाने के लिए, तो जैसे ही हम लोग बिजली को ऑन करेंगे तो वो अपने इलेक्ट्रोमैग्नेट तो बन जाएगा, अपने आसपास के आयरन को अट्रैक्ट करना शुरू कर देगा, लेकिन जैसे ही बिजली ऑफ करते हैं तो ये मैग्नेटिज्म प्रॉपर्टी जल्दी नहीं हटाता है, जिसके कारण वो परमानेंट मैग्नेट के रूप में आ जाता है। अब आगे देखते हैं कि factor affecting the strength of an electromagnet, यानी कि इलेक्ट्रोमैग्नेट का जो स्ट्रेंथ है, जो प्रभाव है, उसको क्या बढ़ा सकता है और ये क्या कम कर सकता है। तो सबसे पहला, जो भी कॉयल जो हमने रैप किया है, जो कॉपर वायर है, जो सॉफ्ट आयरन कोर के ऊपर रैप किया गया है, वो अगर ज़्यादा है, ज़्यादा हमने रैप किया है, इसका मतलब जो स्ट्रेंथ है वो बढ़ जाएगा। जितना कम अगर हम लोग ने रैप किया है उतना स्ट्रेंथ कम होगा, यानी कि अगर नंबर ऑफ टर्न कॉयल का वो अधिक होगा तो स्ट्रेंथ भी इलेक्ट्रोमैग्नेट का बढ़ जाता है। दूसरा, current flowing in the coil, यानी कि उस कॉयल में अगर करंट को अगर हम लोग बढ़ा देते हैं तो इलेक्ट्रोमैग्नेट का जो स्ट्रेंथ होता है ये बढ़ जाता है। तीसरा, the length of air gap between its pole, यानी कि उसके पोल्स के बीच में जो एयर गैप है, अगर हम लोग जो एयर गैप है पोल्स के बीच, बीच में उसको अगर हम लोग कम कर देते हैं तो इसका स्ट्रेंथ क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। अगर वही, अगर इसको अगर हम लोग बढ़ा देते हैं तो स्ट्रेंथ इसका कम हो जाएगा। अब अगला थोड़ा सा एक और छोटा सा टॉपिक है, उसको भी देख लेते हैं हम लोग। यहाँ बताया गया फिगर 19 और ट्वेंटी, 20 में कि कहाँ कहाँ इलेक्ट्रोमैग्नेट का हम लोग यूज करते हैं। इसके बारे में बताया गया है कि हॉस्पिटल में जो डॉक्टर हैं इलेक्ट्रोमैग्नेट का यूज करते हैं, जो पेशेंट के आँख में से किसी भी, अ, आयरन या स्टील का टुकड़ा अगर चला जाता है उसको निकालने के लिए। इसके साथ साथ मैगलेव ट्रेन में भी इलेक्ट्रोमैग्नेट का ही यूज होता है। सबसे अंतिम टॉपिक में हम लोग देखते हैं difference between a bar magnet और परमानेंट मैग्नेट और एक इलेक्ट्रोमैग्नेट, यानी कि जो एक परमानेंट मैग्नेट होता है और इलेक्ट्रोमैग्नेट के बीच का जो अंतर होता है उसको देख लेते हैं। तो जो बार मैग्नेट होता है ये परमानेंट मैग्नेट होता है और जो इलेक्ट्रोमैग्नेट होता है ये टेम्प्रोरी मैग्नेट होता है। इसमें तभी तक मैग्नेटिज्म गुण रहता है जब तक उसमें करंट पास करता है, और जैसे ही करंट पास होना बंद हो जाता है वो अपना मैग्नेटिज्म गुण भी खो देता है।
इसके साथ साथ जो परमानेंट मैग्नेट होता है ये इलेक्ट्रोमैग्नेट के मुकाबले बहुत ही कम यानी कि वीक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है परमानेंट मैग्नेट का, और जो इलेक्ट्रोमैग्नेट का होता है इसका मैग्नेटिक जो फोर्स होता है ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग होता है। अब तीसरा पॉइंट ये है, the strength of a permanent magnet can not be change, यानी कि जो परमानेंट मैग्नेट का जो स्ट्रेंथ है, जितना ताकत है, उसको हम लोग बदल नहीं सकते हैं, लेकिन जो इलेक्ट्रोमैग्नेट का ताकत है उसको हम लोग बदल सकते हैं। जैसे कि अभी तुरंत हमने जाना कि उसके टर्न, कॉइल के टर्न को बढ़ाकर या करंट को बढ़ाकर जो इलेक्ट्रोमैग्नेट का जो स्ट्रेंथ है उसको हम लोग बढ़ा सकते हैं। चौथा पॉइंट में बताया गया है the north south polarity of a permanent magnet is fixed and can't be changed, यानी कि जो एक बार मैग्नेट है तो इसका जो नॉर्थ है वो हमेशा नॉर्थ ही रहेगा, जो साउथ है वो हमेशा साउथ ही रहेगा। लेकिन जो, अ, इलेक्ट्रोमैग्नेट है इसके नॉर्थ पोल और साउथ पोल को हम लोग बदल सकते हैं, ठीक है। उसके, अ, करंट का जो फ्लोइंग डायरेक्शन है अगर उसको बदल देते हैं तो इलेक्ट्रोमैग्नेट का जो नॉर्थ पोल और साउथ पोल है ये भी बदल जाता है। जो परमानेंट मैग्नेट होते हैं ये carbon steel, chromium steel, cobalt steel, इन सभी चीज़ों से बनाया जाता है। इसके साथ साथ जो परमानेंट मैग्नेट्स हैं इसका use microphone, loud speaker, electric clock, volt meter, speedometer, इन सभी चीज़ों में किया जाता है। तो फ्रेंड्स, आज के इस फर्स्ट पार्ट में बस इतना ही रहने देते हैं। इसके सेकेंड पार्ट हम लोग बहुत ही जल्द अपने चैनल पे अपलोड करेंगे। तब तक हमारे चैनल पर बने रहिए और हमारे वीडियो को देखते रहिए। तब तक के लिए दोस्तों, जय हिंद।